नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने इटीव चनल बीडिएप इन्वेस्मेंट में आज के शुड़ी में बात करने वाले अधानी पावर लिमिटेड के उपर जहां पे दुस्तों गिरावट हुई है तो कौन से लेवल के उपर ये गिरावर डुख सकती है उसके वीडियो के अंदर और विट लॉजिक दोस्तों टू ट्वेंटी पॉइंटी पॉइंटी फाइव का अभी का क्लोजिंग प्राइज है माइनस 4.99 परसंट की गिरावट है दोस्तों और 11.60 रुपिस का डाउन है दोस्तों स्टॉप ओपन हुआ वैसे ही दूस्तों लोड सर है तो यहां पर दिखेंगी कॉंटिटी जो ट्रेडेड हुई है वो 24,49,265 है और डिलेवरी कॉंटिटी है वो 23,8171 है 97.22 परसंट की दोस्तों डिलेवरी हुई है क्योंकि दूस्तों लोड सर्किट में है तो बाई करना था कोई ऑप्शन था नहीं बट आज वॉल्यूम म दौर पर आ चुका है दोस्तों तो अब हम आ चुके विकली चाट के उपर दुस्तों विकली चाट के उपर आप दिख सकते है स्विंग लोग से स्विंग आई जो है वो सको कनेक करके जो लेवल आ रहा है 23,6 परसंट का जो 301 रूपीस 0.75 ऐसे का है जो दूस्तों के उपर दोस्तों जब ब्रेकाउट आया था तब मैंने रेकमेंड किया था फिर कंटिनियूस आपको ट्रेलिंग स्विंग के साथ बहुत ही बढ़िया मुमेंटम मिला येस्टर देस ट्रेलिंग स्विंग अपना हीट हो चुका है और कल प्रॉबिल दोस्तों यहां पे 23,6 परसंट जो है वह रेकमेंड लेवल को टच करेगा और 20 डिस्क मुविंग अवरेज हाई और लो से जो हाई मैंने बोल रहा था काफी टैम से बोल रहा था कि डिस्टंस बहुत ज्यादा है इसलिए नया बाई नहीं करना है यहां पर मैंने एवरी डे वीडियो बनाया और आ आपका बाइंग प्राइज 145 के आसपास है आपको कोई दिक्कर लेने की जरूरत नहीं है 2001 का हमें बहुत ही भेतरी सपोर्ट मिल रहा है दूसरा जो लेवल है बहुत इंपोर्टन्ट है क्यों इंपोर्टन्ट है मैं आपको बता देता हूं विकली चार के उपर क्योंकि द पुराना रजिस्टन्स जोए जहां पर टच किया था रजिस्टन्स को और फिर वहां से नीचे आ गया था दूस्तों 145 से तो वहां पर देखेंगे तो 61.8% के रेट्रेसमेंट को भी रिस्पेक्ट दिया था श्टॉक ने और फिर उपर वागा था दूस्तों उसके बाद आज वद दूसको हाई बने थे बड़ वह अपना पुराना हाई था उसको तोड़ा रही था जो पुराने हाई थे उसको ही रखा था यहां पर यह वाला हाई है वहां पर देखेंगे तो 50% के आसपास में वहां पर रुकता है विकली चाठ के उपर और उसके बाद के जो हा एक बार 50 एक बार 38.2 आया दोस्तों बट प्रिवियस और इसमें क्या डिफ्रेंस है तो मैं आपको बता दो और यहां पर आप देखेंगे कि 23.6% के रिट्रेस्मेंट को पकड़के भागा था दोस्तों यहां पर पूरे चांसिस बन सकते हैं कि जो 23.6% का रिट्रेस्मेंट है हमारा वहां पर फोड़ा सा लोवर सर्केट के अंदर अगर कोई नेगेटिव नियूज नहीं आता है इस टॉक के डिगारिंग तो यहां पर एक बार ओपन हो जाना चाहिए फिर साइज सर्केट जो है वह उपन हो जानी चाहिए दोस्तों तो आज के वीडियो में इतना ही अगर दुस्तों आप एक बार और चीज मार कर लो कि आज दो दिन में वॉल्यूम कम आये है यह चीज को मार कर देनी है आपको कल वॉल्यूम थे बढ़ आज तो बिलकुल ना के बराबर वॉल्यूम आये है अगर वॉल्यूम नहीं मिलेगा नीचे बाइंग आए तो यह गिरावट गहरी भी हो सकती है दुस्तों तो आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए सेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और फ्री में डिम सब्सक्राइब कर सकते हैं और यह वीडियो में एजुकेशन परपस के लिए अपने फाइनेंशल एडवाजर की सला लेके आप इसमें टेड एनिवेस कर सकते हैं धन्यवाद दूस्तों थैंक यू थैंक यू अलिमाज